उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में बीते दिन दो समुदाय के व्यापारियों के बीच विवाद हो गया और देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों में लात घूंसे और बेल्ट चलने लगी, जिसमें कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना की सूचना के बाद पुलिस तत्काल मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल भेज मामले की जांच में जुट गई। दरअसल मामला जिले के नगर कोतवाली क्षेत्र का है, जहां मोती महल में आयुष जैन नाम की एक व्यापारी की दुकान है, जिसकी छत पर दूसरे समुदाय के कुछ व्यापारी जबरन कब्जा करना चाहते हैं। जानकारी के मुताबिक अभी ये मामला कोर्ट में चल रहा है, जिसको लेकर बीते दिन कमीशन दोनों पक्षों से बातचीत करने के लिए यहां पहुंचा था। आरोप यह भी है कि इसी बीच कब्जा करने वाले व्यापारी राशिद और साजिद ने अपने तीन चार अन्य साथियों के साथ मिलकर कमीशन के सामने ही व्यापारी आयुष जैन और उसके परिजनों के साथ मारपीट शुरू कर दी। इस दौरान दोनों पक्षों में जमकर लात घूंसे और बेल्ट चली, जिसमें कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। जिसके बाद आरोपी राशिद और साजिद घटना को अंजाम देकर अपने साथियों के साथ मौके से फरार हो गए।
या वहाँ पे कमीशन आए हुए थे, वे दोनों पक्ष से आपस में आमने सामने बात कर रहे थे। बिना मतलब सामने वाली पार्टी ने बिना ही मतलब वीडियो में भी आ रहा है, मार पिटाई हमारे साथ शुरू कर दी कमीशन के सामने ही, जिसमें कि एक जने का तो हमारे सिर भी फट गया और बेल्टों के दो बक्कल तो हमारे पास भी हैं जो मौजूद, जो उन्होंने हमारे इतनी बेल्टें बजाई है।
मारपीट किन्होंने करी है?
राशिद, साजिद और एक लड़का हामिद है और चार पांच जने और थे।
किस तरीके से हुई बात शुरू हुई थी, क्या था
बात प्रोसीजर ये है कि हमारी दुकान की छत पे ये ज़बरदस्ती कब्जा कर रहे हैं।
ये मुस्लिम जो है?
हाँ, तो और पीछे की भी जगह, दोनों जगह हमारी पे कब्जा करने की कोशिश में है ये दो साल से।
पीछे भी जगह हमारी।
पिछले हम काफ़ी टाइम से यहाँ पे हैं इस दुकान पे मौजूद। जब उसके बाद ये दो साल से आके हमें लगातार परेशान कर रहे हैं। हमने कोर्ट में केस डाल रखा है, वहाँ से कमीशन आई थी।
अब आप
वहीं जैसे ही घटना की जानकारी पुलिस को हुई, पुलिस तत्काल मौके पर पहुंची और घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा मामले की जांच में जुट गई और आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई का आश्वासन देते हुए मामले को शांत कराया।
थाना कोतवाली नगर पर यह सूचना प्राप्त हुई, कटरा मोचियान सराफा बाजार में दो पक्षों के बीच में हाथापाई हो गई है। पुलिस मौके पर पहुंची, तस्दीक करने पर पता चला कि उस जगह पर कोर्ट के द्वारा किसी ज़मीनी विवाद को लेकर नापतोल चल रहा था, जिसको लेकर पहले तो दो पक्षों के बीच में विवाद हुआ, उसके बाद यह विवाद जो है आपसी हाथापाई में जो है तब्दील हो गया। पुलिस ने तुरंत मौके पर शांति व्यवस्था को कायम किया। इसमें जो घायल हैं उनको मेडिकल के लिए भेज दिया गया है एवं उचित तहरीर प्राप्त कर कर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
सर अभी तक गिरफ्तारी हो पाई किसी की?
जब तहरीर प्राप्त होगी उसके बाद ही जो है अग्रिम इसमें कार्रवाई होगी। फिलहाल उनको मेडिकल के लिए भेज दिया गया है।
वहीं मारपीट के दौरान किसी ने घटना का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाल दिया और जैसे ही ये वीडियो हिंदू संघर्ष समिति के लोगों के पास पहुंची, वो पीड़ित व्यापारियों के साथ नगर कोतवाली में पहुंचकर आरोपियों के विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई को लेकर हंगामा करते हुए धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया।
धरने पे बैठे, क्या मामला है?
हमारे कटेरा मोचियान में हमारे हिंदू समाज के भाई की दुकान थी और वक्फ बोर्ड के नाम पे कुछ भू माफिया गुंडागर्दी कर रहे हैं, अराजक तत्व लैंड जिहाद का कार्य वहाँ पर कर रहे हैं और हमारे भाइयों पर बुरी तरीके से जानलेवा हमला किया, लूट का प्रयास किया, लूट और जानलेवा हमले का उन्होंने प्रयास किया है। और ये जो वक्फ के नाम पे हमारे जनपद में हिंसा की जा रही है, इसे हिंदू समाज बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा। हम डटकर इसका मुकाबला करेंगे। हम ना तो बटेंगे और ना कटेंगे और ना हम भागेंगे।
ऐसे में जहां एक ओर हिंदू संगठन के लोग बार बार आरोपी दूसरे समुदाय के लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर पुलिस घटना के वीडियो के आधार पर मामले की जांच कर रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए मुजफ्फरनगर से अमित कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।